कि अच्छी जो आज चीज हमने स्टेडी करनी है that is the uncertainty principle तो हम इसको जैनरली जो कहते हैं अब यह प्रिंसिपल क्या है फर्टे पहले हमें पता होना चाहिए कि what is uncertainty अगर आप लोगों को अपने फिजिक्स के चैप्टर वन का कुछ आइंदाजा है फिस्ट यह के तो उसमें अंसर्टेनिटी को कौफी डीटेल में डिस्क्स किया गया है uncertainty का मतलब होता है बेयकीनी किसी किसी भी वैल्यु के अंदर मैं कहता हूँ जी मेरे पास एक लैंद्स है 10 मिटर तो इसके अंदर uncertainty कितनी है कि कि 10 मिटर अ इसमें बेयकीनी मुजूद है इस क्म कम य ज्यादा इसके अंदरकोई value हो सकती है तो that is uncertainty के आप किसी चीज़ को accurately बता सकते हैं या नहीं बता सकते अगर किसी चीज़ के अंदर uncertainty ज्यादा है तो आप उसको accurate value को नहीं बता सकेंगे और अगर uncertainty कम है तो फिर आप उसकी exact value जो है वो बताने की position में होंगे तो uncertainty होती है किसी भी चीज़ के अंदर पाई जाने वाली बे यकीनी की value कि कितनी परसंट जो है आप उसको accuracy से बता सकते हैं या नहीं बता सकते तो principle क्या था अगर आप बोहर atomic model को study करें जो के हम करके आए हैं तो बोहर atomic model के नतीजे में जो बात हमारे सामने आई थी वो यह थी कि electron is a particle electron जो है वो material particle है और इसकी वज़ा से हम इसकी दो चीज़ें number one is position of electron and number two is the momentum of electron ये दोनों चीज़ें हम जो है exact values इनकी find कर सकते थे with respect to the bohars atomic model लेकिन bohars से आगे जब हम चले इसी chapter में तो हम पे जो बात खुली वो ये थी कि तमाम matter जो हैं वो show करते हैं dual nature dual nature का क्या मतलब है कि they behave like particle and they also behave like waves अब जब वेव जो उनसी है वो involve हो गई तो उसके नतीजें में जो बात पता चली वो ये थी कि now it is not possible for us to determine both कौन कौन सी दो चीजें position and momentum और जो important बात है वो है simultaneously मतलब क्या हुआ जब wave के involve हो गई wave की properties जब हमारे सामने आई तो हम तक ये बात भी पहुँची कि आप position of electron और momentum of electron दोनों को exact value जो है वो एक वक्त में जो है predict नहीं कर सकते मतलब अगर आप एक चीज़ को अगर आप exact position को locate करते करने की तरफ जाते हैं तो आपका जो momentum है उसके अंदर uncertainty बढ़ जाती है आपका momentum जो है वो uncertain हो जाता है उसकी value जो है वो गहर यकीनी हो जाती है और अगर आप exact momentum की तरफ जाते हैं आप exact momentum find out करना चाहते हैं अपने electron का तो फिर आपकी जो position वाला factor है वो जो जो है uncertain हो जाता है तो ये principle था Heisenberg का uncertainty principle that both position and momentum cannot be exactly measured at the same time या simultaneously एक ही वक्त पे इन दोनों की values को exact values को calculate करना जो है वो possible नहीं है तो this was जी हिजन बर्ग्स अंसर्टैनिटी प्रिंसिपल यहां तक तो चीद आपको जोंती है प्रिंसिपल की definition जोंती है वो clear हो गई अब उसने उसकी mathematical form भी हमें बताई है mathematical form क्या कहती है वो कहता है जी कि suppose कर लें if delta x is the uncertainty in position and delta p is the uncertainty in momentum तो वो कहता है जी कि इन दोनों की जोंसी product है delta x into delta p वो must be greater than or equal to होनी चाहिए h over 4 pi अब इस equation को आप लोगों को मतलब याद होनी चाहिए this is the mathematical equation of Fezenberg's uncertainty principle और यह हमें बताती क्या है इसको अगर आप देखें तो for example h over 4 pi is a constant value right अब अगर एक चीज 20 है for example और यहाँ पर a और b दो multiply हो रहे हैं अब यह चीज अगर 20 ही रहनी है तो a और b कैसे change होंगे number one is 20 and multiply by one is equal to 20 इसका मतलब क्या है कि एक चीज बढ़ रही है और दूसरी चीज जो है वो कम है अगर इसको मैं 10 multiply by two कर दूँ तो क्या होगा कि इसको जब मैंने कम किया तो यह चीज जोंसी है वो बढ़ गई क्योंके यह वली value मुझे same रखनी है तो इस equation से हमें यह पता लगा कि अगर आप जोंसे हैं एक चीज अगर डेल्टा एक्स जो है वो small होगा डेल्टा एक्स क्या है uncertainty in position अगर uncertainty position में small होगी small होने का मतलब क्या है कि अगर आप उसकी exact value find out कर लेंगे तो डेल्टा पी की value इस equation के मताबक हो जाएगी large और डेल्टा पी क्या है यह भी uncertainty है momentum में uncertainty जब large हो जाएगी तो इसका मतलब है कि आप इसकी exact value जो है वो find out नहीं कर सकते तो एक को जब आप exact value की तरफ जाएगे तो दूसरी जोंसी है वो uncertain हो जाएगी इसी तरह अगर मैं डेल्टा पी की value small कर दूँ इसको find out कर लूँ तो डेल्टा एक्स की value जो है वो large हो जाएगी इस value factor को constant रखने के लिए जैसे कि इस example से आपको समझ आ गई होगी तो पता ये चला कि एक को exactly find out करने जाओ तो दूसरी की value exact जोंसी है वो find out नहीं हो पाती और अगर दूसरी को exact find करने जाओ तो पहली वाली जो है वो uncertain हो जाती है और यही principle था जो है एक चीज जो है दोनों को आप एकठा जो है वो find out नहीं कर सकते अब यहाँ पर इसकी जो है वो limitation भी बताता है इस law की वो कहता है जी के this law is applicable only on the microscopic bodies applicable on the microscopic particles microscopic particles कौन से है electron है proton है and neutron है in particles के उपर heavenberg uncertainty principle जो है वो applicable है and it has nothing to do with the bodies with larger masses like macroscopic bodies जो के बड़ी और large bodies है उनके ऊपर यह principle apply नहीं होता क्यों नहीं apply होता क्योंके कल जब हमने last time पिछले topic में macroscopic bodies के हवाले से पढ़ा थे case की range में निकली थी जब हमने एक ग्रायम के stone की wavelength निकाली थी तो फिर हमने यह normally assume कर लिया था कि macroscopic bodies have no waves और जब waves associate नहीं हैं उनके साथ तो फिर uncertainty का principle भी apply उन पे नहीं होगा तो यहां पे यह बात आप लोग देहन में रखेंगे के आपके पास जोंसा है जोंसा है जोड़ा सा डिटेल में और study करते हैं होता क्या है आपके पास वो कहता है जी के आपने अगर एक electron की position मेयर करनी है मैं कहता हूँ जी this is an electron इसकी मुझे position मेयर करनी है अब position मेयर करने के लिए आपको इसको देखना पड़ेगा अब होता क्या है basically आप अगर visible light यूज़ करें इसको देखने के लिए सबसे पहले तो आपको basic concept ये पता होना चाहिए मैं कहता हूँ this is a body मुझे इसको देखना है तो देखने के लिए क्या होगा कि इसके उपर जो है light जब पड़ेगी तो light की जो wavelength है वो इससे आके टकराएगी और जब ये scatter होगी तो ये जब मेरी आँख में आएगी तो मुझे ये body की color और light में ये body नजर आएगी अब अगर मैं चाहता हूँ कि मैं एक electron को देखूं तो electron के उपर अगर मैं अपने visible light डालता हूँ तो visible light जो है वो काम जो है वो नहीं करेगी visible light का जो diameter है वो very high होता है as compared to the diameter of electron तो क्या होगा कि जब मैं visible light को इस्तमाल करूंगा तो visible light जो है वो इसको इसके साथ टकराएब गएर जो है वो गुजर जाएगी और electron हमें नजर नहीं आ सकेगा तो मुझे electron के साथ टकराने के लिए कोई ऐसी चीज़ चाहिए जिसका short wavelength इतनी कम हो कि वो इसके diameter की range में हो तो फिर मैं उसके लिए इस काम के लिए मैं जो है x-rays का इस्तमाल करूंगा x-rays का diameter wavelength जो है that is very small तो इसके रास्ते में आने वाला जो electron होगा ये उसके साथ टकराएगी x-rays जो है उसकी wavelength जो है they have short wavelength as compared to the visible light तो इसका फाइदा ये होगा कि ये जो है आपके electron के साथ जो है आके टकराएगा suppose करें ये एक photon था x-ray का photon of the x-ray ये एक particle था जो के आके टकराया आपके electron के साथ अब क्या होगा जब ये electron के साथ टकराएगा तो momentum जो होगा electron का वो change होगा momentum of the electron will change अब electron का जब momentum change होगा तो इसका मतलब है कि उसकी जो exact value है उसको find out करने के लिए उसके अंदर जो uncertainty है वो क्या हो जाएगी will increase एक चीज जो थी उसका momentum किसी चीज के टकराने से अचानक change हो गया तो अब जो नहीं value है वो आपके लिए uncertain है उसको जो है आप find out नहीं कर सकते क्यों क्योंकि जब वो उसके साथ टकराया है तो उसके अंदर जो चीज चेंज होई है वो हुआ है change in velocity उसके momentum में change आया है मैस तो चुके सेम है momentum होता क्या है momentum is t this is equal to m multiplied by v अब ये से सेम है electron का तो जो चीज चेंज हुई है वो उसकी velocity है और velocity में change की वज़ा से momentum में change आया और momentum में change की वज़ा से उसके अंदर जो है वो uncertainty जो है वो आपके पास increase हो गई अब क्या होगा अब जितनी smaller wavelength होगी आपको पता है अगर आप energy का relation याद करें तो wavelength के साथ inverse relation था smaller wavelength larger energy तो आप अगर आपके पास जो उनसी x-ray आप यूज कर रहे है यूज उनसा photon यूज कर रहे है उसकी wavelength जो है अगर smaller है तो उसकी energy जो उनसी है वो ज्यादा होगी और जब एक electron के साथ shorter wavelength वाला आके strike करेगा तो उसके अंदर जो change in momentum आएगा वो भी क्या होगा more that will be more वो ज्यादा होगा क्यूं क्यूंके एक चीज को energy ज्यादा दी जा रही है अब वो ज्यादा energy से टकरा रहा है पर एक body थी इसके साथ आके एक जो चीज टकराई वो suppose 10 जाओल से टकराई तो इसके अंदर जो change आएगा मैं उसको x कह देता हूं और अगर इसी body के साथ जो चीज आके टकराई वो 50 जाओल के साथ थी तो फिर इसके अंदर जो change आएगा अगर वो y है तो y will obviously be greater than the x क्यूंके उसको ज्यादा energy से टकराऊ मिला है तो अगर मैं smaller wavelength of x rays इस्तमाल करूँगा तो फिर उसकी energy ज्यादा होगी और जब energy ज्यादा होगी तो change in momentum जो है वो automatically बढ़ जाएगा अब क्या होगा कि जोन सी आप उसकी exact position find out करने की तरफ जब आप जाएंगे तो आप उसकी position find out नहीं कर सकेंगे आपने क्या किया आपने यहाँ पर momentum को find out कर लिया लेकिन आपके पास जो इसकी इसके साथ टकराने के बाद जो इसकी position है वो क्या हो जाएगी position will be uncertain तो यहाँ पर आपको पता लगा कि Heisenberg uncertainty principle कैसे काम करता है कि जब आप एक चीज़ की uncertainty खतम करते हैं तो दूसरी चीज़ की uncertainty जो है वो बढ़ जाती है अब अगर हम क्या करें photon of longer wavelength लार्ज वेवलेंथ अगर हम इस्तमाल करेंगे wavelength is large तो फिर energy क्या होगी small अभी हमने यह relation पढ़ा है कि energy और wavelength का इंवर्स रिलेशन है जितना ज्यादा wavelength होगा energy उस चीज़ की जो है वो उतनी कम होगी तो अगर हम larger wavelength इस्तमाल करें एक्सरेज की ताके जब वो रस्ते में आने वाल एलेक्टरॉन से टकराए तो उसके अंदर जोंसा है चेंज इन मोमेंटम जो है वो ना होने के बराबर आए change in momentum is less या avoid हम करना चाहें change in momentum को तो क्या होगा कि change in momentum is less का क्या मतलब है कि जो uncertainty delta P है वो क्या है वो 0 है उसके momentum में कोई change आया ही नहीं ना होने के बराबर change आया है तो जो uncertainty है वो left near to zero है मतलब बहुत कम uncertainty उस चीज़ के अंदर मौजूद है तो जब ऐसा case होगा तो फिर position जोंसी है उसकी वो find करना जोंसा है position of the electron उसको अगर find करना है तो वो आपके लिए impossible जो हो जाएगा impossible क्यों हो जाएगा क्योंकि इस equation के मताबिक जिसको हम Heisenberg uncertainty principle के नाम से जानते हैं ये चीज़ जब very close to zero मतलब very small value होगी तो ये value जो है वो बहुत ज़्यदा large हो जाएगी मतलब uncertainty बहुत ज़्यदा होने का मतलब क्या है कि आपके पास उसकी position को find out करना exact value locate करना will be the impossible possible तो ये आपका जो है Heisenberg uncertainty principle था जिसमें उसने कहा के पोजिशन एंड मोमेंटम इनकी जो है exact values cannot be determined simultaneously तो ये आपके पास इसको सिर्फ याद ही नहीं होना चाहिए ये आपका concept जो है वो आपके जहनों में जोंसा है वो बहुत ज्यादा उखता होना चाहिए this was the uncertainty principle and I was today's topic as well आपके जो है